आज का हमारे टॉपिक है लेवल्स of biological classification लास लेक्चर में हमने देखे थे कि कौन-कौन से लेवल्स होते हैं जिनकों परसकते हैं और उन लेवल्स के अंदर हम क्या क्या चीज़ें study करते हैं आज ये लेवल्स को हम डीटेल में देखेंगे सबसे पहले हम लेवल्स के नाम अटॉमिक लेवल के बाद हमने पढ़ा molecular level के बाद हमने पढ़ा था organelles and cell level organelles and cell level के बाद हमने पढ़ा था tissue level tissue level के बाद हमने पढ़ा था organ level, organ and organ system level organ system level के बाद हमने देखा था individual level और individual level के बाद हमने देखा था population और community level population और इसके बाद community level level आज इन सारे levels को हम detail में देखेंगे के इन levels के अंदर हम basically पढ़ते क्या हैं सबसे पहले तो आजाता है atomic level atomic level को हम detail में देखेंगे atoms क्या होते हैं इसके अंदर हम क्या क्या पढ़ते हैं atomic atomic level जैसा कि आपने पहले भी अपने पिछली प्लास में पढ़ा है atom का structure हम सब देख ते आ रहे हैं atom किस तरह का होता है सबसे पहले हम यहां पर एक atom draw कर लेते हैं ता कि हम इसको detail में सही तरह से पढ़ सके यह इसके दरम्यान में nucleus है और atom के एड़ के डिफेंट अलग कॉन्स जो हते हैं वह रिवाल्स कुछते हैं इस पहाँ से यह हमने एक atom बना लिया है यह इसका first shells तो यह एक atom हो गया इसमें हमने क्या पढ़ा था कि electrons जो होते हैं वह इसके बाहर रिवॉल्फ कर रहे होते हैं यह इसके shells होते हैं और इसके दर्म्यान में जो है वह एक nucleus होता है जिसके अंदर basically protons होते हैं और neutrons होते हैं तो यह एक atom का हमने structure पढ़ा था जितने भी living organisms हैं यह जितने non-living organism हैं वो सबके सब atom से मलके बने हो है atom को हम कहते हैं कि यह simplest unit होता है simplest unit किसी भी organism का किसी भी non-living या living चीज़ का और atom के अंदर हम इन सब चीज़ों को पढ़ते हैं तो जब हैं और इसके इलावा जितने भी एक atom के अंदर particles पाई जाते हैं और सब को जम स्टेडी करेंगे तो वह होता है atomic level नेक्स्ट वह मारे पस लेवल आउस हम कहते हैं molecular level molecular level हमने अपने पिछली कास में पढ़ा था कि elements जितने भी हमारे product table के अंदर पाई जाते हैं वह कभी भी isolated नहीं होते वह isolated यानि एक अकेले कभी भी भी पाई नहीं जाते सिवाए कुछ noble gases के जितने भी elements होते हैं वह combined form में होते हैं isolated नहीं होते हैं तो combined form में पाई जाने का मतलब यह है कि उन्होंने bonds बनाई भी होती है different तरह कि bonds पाई जाती है elements के अंदर या तो वह ionic bonds से combined होते हैं तो जितने भी elements होते हैं वह आपस में इकटे होते हैं किसी ना किसी bond की मदद से और वह bond है या तो वह ionic bond हो सकती है या फिर वह covalent bond हो सकती है यहीं जो bonds होती हैं वह इन elements को stable बनाती हैं इन bond के वाज़े से हो elements exist कर सकते हैं stable nature के अंदर डिफरेंट जो molecules हमारे body के अंदर पाई जाते हैं वह different elements से पाई जाते हैं वह सच्छे हमने कुछ elements को study किया था कि वह कौन कौन से elements हमारे body के अंदर होते हैं उन तमाम elements को हम bio elements कहते हैं जो हमारे body के अंदर होते हैं हमने देखा था कि total 16 elements हैं पूरे periodic这ब mistakes जो हमारे body के under होते हैं audio जो सबसे ज्यादा होते है per sensation wise दिसमे फस्फे में a hydrogen है carbon आजाता है इसके आवह oxygen और सबसे में बहुत जादा है mumImp만 लिगर छासे हैं dip पर है किलावा मजीद वो हमने देख थे और ऐलमेंट यह कुछ मेजर इलमेंट से अंदर बॉडि नदर पाए जाते हैं हैं यह इंके अंदर डिफंट था टार कि बोर्न्स होती अगर हम by weight divide करें molecules को by weight तो अगर हम इस तरह से divide करें तो molecules की दो types होते हैं molecules, molecules, इसकी दो types होते हैं एक हम कहते है micro molecules और एक को हम कहते है macromolecules macromolecules जैसे के नाम से पते चल रहा है यह छोटे molecules होते हैं यानि ऐसे molecules जिनका molecular weight बहुत कम होता है जैसे for example carbon dioxide या water अब यह ऐसे molecules हैं जो बहुत size में छोटे हैं जिसमें सिर्फ एक carbon का item है इसके अंदर दो oxygen item है और यह पूरा molecule बन गया लेकिन इसकी contrast में अगर हम लोग macromolecules को देखें macromolecules हैं वो बड़े molecules यानि ऐसे molecules जिनका molecular weight जाद होता है for example हम starch को देखते हैं या फिर proteins को अगर हम देखें तो यह macromolecules हैं proteins के structure के अंदर या starch के structure के अंदर बड़ी बड़ी change होती हैं जिनके अंदर different elements combine हो रहे होते हैं और इनका weight निस्पतन macromolecules के बहुत जादा होता है तो इस तरह से हमने देख लिया कि हमने molecules को classify कर लिया दो types में बन लिया इसके इलावा जितने भी हमारे पर molecules nature में exist करते हैं हम उसकी दो types बना लेते हैं molecules और इसकी डो types हम बना लेते हैं एक हम कहते हैं organic और एक हम कहते हैं inorganic organic molecules हम उन molecules को कहते हैं जिनका living source होता है और वो molecules उनके अंदर कार्बन का present होना जरूरी होता है इनके अंदर कार्बन के derivatives जाने के कार्बन के साथ hydrogen होसकता है इसके साथ nitrogen combine होसकता है या मजीद और elements इसके साथ combine होसकते हैं यह organic molecules है इन औरगेनिक molecules वो molecules जिनके अंदर कार्बन या कार्बन के derivatives ना पाय जाते हों उनको हम इन औरगेनिक कहते हैं परिस्ता से हमने molecules को different categories में define कर दिया कि ऐसे molecules जो weight के हिसाब से जब हम इसको classify करते हैं कि हम कहते हैं कि या तो micro molecules होते हैं या macro molecules होते हैं और अगर हम इसको different types में divide कर दें biological molecules को हम जाते हैं और वो different types के होते हैं उनकी different complexity होती है इफिर्ट पाजाते हैं एक्जांपल में देख लेते हैं तो हम लोग वैक्रोमॉलेक्यूस के ग्रमने फिर्टे ग्रमने तो ग्लुकोज आ जाता है आजाते हैं आजाते हैं इन सब्सक्राइब करेंगे कि इनका स्ट्रॉक्चर कैसा होता है या इनके अंदर क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं ही शानी निकलियोग्ताइट है चिंदर हैं थाख बनदर हमारे पास एक रहता है या एdens फोस्ट है इसे तरह ADP से adenosine diphosphate और AMP से adenosine monophosphate D for di and M for mono adenosine monophosphate इनके structure को हम detail में study करेंगे next chapter में यह तो हमारे होगे molecular level इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास level of classification आता है उसे हम कहते है और गिनली और इसे लेवल के अंदर हम लोग different organelles और cell को study करते हैं cell के अंदर पाए जाने वाद डिफेंट components और molecules को study करते हैं और गिनली किसे कहते हैं सबसे पहले तो हम यह देख लेते हैं कि और गिनली होते क्या है और गिनली हम कहते हैं cell के अंदर डिफेंट जितने भी components होते हैं वह सब और गिनली होते हैं यानि कि अगर हम एक animal cell की बात करें तो कुछ ऐसी शेप होती है animal cell की animal cell की boundary outer wall इसके अंदर हमारे पस होता है और इसके अलावा इसके अंदर डिफेंट वाक्यूज होते हैं एक सजादा वाक्यूज भी हो सकते हैं और एक animal cell के अंदर डिफेंट अधर components होते हैं चैसे एक्जाम्पल हम कहते हैं house लावय होता है इसके अलावा हम कहते हैं और इसके इसके आलावा जाब के अंदर होड़ी हैं उप्ता है धाय planning और सभी होता है तो यह हमने एक animal १िठ को ढ्रौ कर हिरा यह था हमारे पास वैक्यूर और यह हमने कहा यह माइटो कॉन्फिया है और इसको हमने कहा यह गॉल्जी वाडिस है और यह हमने कह दिया कि यह नियुक्लियस है सबसे बाहर एक एनिमल सल के सेल मेंब्रेन होती है और यह नियुक्लियस था और नियुक्लियस के बाहर एक मेंब्रेन होती है जिसम कहते हैं नियुक्लियर मेंब्रेन नियुक्लियर मेंब्रेन तो सब कुछ जो के एक cell membrane और एक nuclear membrane के अंदर पाया जाता है वो सारी चीज़ें उन सब को हम कहते हैं कि वो organelles हैं यानि इस केस में हमारे पास वेक्यूल, माइटो कॉंड्रिया, nuclear, गोल्जी बाडिस इसके उलावा भी सेल के अंदर डिफरेंट चीज़ें पाय जाती हैं तब को हम कहते हैं कि यह cell की organelles हैं हमारे पास जो individual होते हैं, organisms होते हैं वो different types के हो सकते हैं और उनके अंदर cell organelles डिफरेंट तरह की होते हैं हम bacteria की बात करते हैं bacteria जो है, वो single cell organelles है यानि कि उसका पूरी body है वो सिर्फ एक ही cell से मिलके बनी है लेकिन हमारे पास different animals जो आ जाते हैं complex animals और plants यासे animals के example हम लेते हैं तो उनके अंदर millions and trillions of cells होते हैं यानि अर्बों और खर्बों में जो हैं वो cells एक organism के अंदर पाया जाते हैं एक cell के अंदर जो हम ourginalis के बात करते हैं जैसे for example हमने एक animal cell बनाया था animal cell और इस animal cell के अंदर हमने different ourginalis को देख्या है हर ourginalic का अपना अपना काम है जैसे for example, vacuum है, तो vacuum का यह काम है कि उसमें water के सेल के अंदर जितना भी पानी है उसका balance रखना है इसके लावा food recule हो तो फूड वैकृल का काम है कि सेल के अंदर जितनी food है वो सब को control करना है जब जो रिटिविशन का काम या होता है कि during cell अपर होते हैं तो हर और अपना प्रम इसी को हम कहते हैं डिविजिन अफ लेबर division of labor labor मतलब काम division of labor यानि cell के अंदर इसने अपने सारे काम बांटे हुए हैं और यह सब काम मेर जूल के सम्मेल के कर लेती इसको कहते हैं division of labor cells के अगर हम types को study करें तो cells की basically अगर हमारे पास cells है तो इनकी दो types होती है एक को हम कहते हैं prokriotic cell और एक को हम कहते है eukaryotic cell prokriotic cell में क्या होता है prokriotic cell को हम अलजडी पढ़ पिचोके हैं ऐसे cells जिसके अंदर कोई भी membrane bounded organically नहीं होती है नहीं कोई भी ऐसे organically नहीं है जिसके उपर membrane होका जिसके नहीं कहते हैं no membrane bounded organically और जो eukaryotic cell है ये complex होते है और इनके अंदर membrane bounded organically होती है membrane bounded organically जिसके इनके इंदर organically होते हैं उनके उपर membranes होती है जैसे for example अगर हम इस अपने उपरवले animal cell की बात करें जो हमने already study किया है तो इसके अंदर हमारे पस nucleus है तो nucleus के बाहर भी एक membrane होती है इसी तरह इसी तरह आपर जो वैक्यूल है वैक्यूल के बाहर भी membranes होती है जितनी भी organically है इनके बाहर membrane होती है लेकिन जो prokylotic cell होता है उसके अंदर membrane bounded organically नहीं होती है उसकी shape कुछ इस तरह से होती है जिसके for example हम bacteria के shape बना लेते हैं इनके बाहर cell membrane तो है यह cell membrane लेकिन इसके अंदर कोई भी ऐसी organically नहीं है जो membrane bounded इसको जो nucleus होता है उसके बाहर भी कोई membrane नहीं है तो इसलिए nucleus के अंदर जो DNA है वो ऐसे ही cytoklasm के अंदर float करता लेता है इसी तरह इनके अंदर कोई बजीर इतने complex bodies जितने organelles पाई ही नहीं जाती है अपनी movement के लिए इनके अंदर दो strand इसको कहते है FLAGULA FLAGULA के through यह move करता है यह बहुत है simple cell होता है जैसे bacteria cell है वो इसकी एक example है eukerotic cell जैसे हमने अपना उपर पाढ़ा animal cell इसी तरह जो plant cell होते हैं यह eukerotic cell हैं और यह complex cells होते हैं जिनके अंदर सब membrane-bounded organelles हैं और division of labor है सब organelles का अपना अपना काम है यह तो हो गया organ level इसके बाद next level of organization है हमारे पास उसे हम कहते हैं tissue level tissue level के उपर हम different cells को combined form में पढ़ते हैं यानि ऐसे तमाम cells जिनका एक ही function हो same function या फिर वो similar हो structure में similar cells हो तो हम कहते हैं वो सब एकटे होके एक tissue बना देते हैं और एक tissue जिसे फॉर एक्जांपल हमारे पास different target tissue होते हैं glandular tissue इसके लाब हमारे पास muscular tissue या जायलम tissue या phloem tissue इसे different types of tissues हैं जो के हम देखते हैं glandular tissues कों से tissue होते हैं इसे tissue जिसके अंदर different तरह की secretions होते हैं secretion का मतलब है कि इसके अंदर से different chemicals release होते हैं जिसे for example हमारे skin के अंदर glandular tissue पाए जाते हैं जिसके थूँ हमें पसीना आते हैं sweat glands होते हैं जिसे हमें पसीना आता है तो यह glandular tissue से इसके बाद जो है muscular tissue muscular tissue के काम यह है कि इन्होंने contract relax रहना होते है और इसके थूँ हम अपने पूरे body के movement कर सकते है contraction and relaxation यह इनका function है इसके बाद जालेम tissue xylem tissue xylem or phloem जहें वो plants के अंदर पाए जाते है xylem tissue का काम यह है कि इन्होंने transport करना है water को transportation of water plant के body के अंदर पानी को transport करना होता है from roots to other parts of the plants plant के बाद की body के अंदर यह xylem tissue लिए थूँ होता है इसे तरह जो phloem tissue का यह काम है कि उन्होंने food को transport करना है transportation of food food जा है वो plants की different तरह के हो सकती है sugars हो सकती है उसके अंदर proteins वगरा हो सकती है तो यह जो food transport होती है plant के अंदर वो phloem के थूँ होती है यह तो था tissue level तो ऐसे हम summarize कर लेते हैं आज की lecture में basically हमने क्या क्या पड़ा सबसे पहले तो हमने different level of classification को देखा था कि वो कौन-कौन से levels हैं जिन पहे हम classify कर सकते हैं सबसे पहला है atomic level उसके बाद molecular level orginalian cell level tissue level, organ level individual, population and community level इन levels को फिर हम मजीद detail में देखा था सबसे पहले हमने atomic level को देखा हमने atom के structure की बात की उसके बाद हम molecular level पे आगे molecular level पे हमने different molecules को चड़ी किया molecules की different types को minimum molecules, macromolecules और इसके बाद हमने देखा bio molecules हैं वो दो तारह के होते हैँ organic और इन ओद energy फिर उसके बाद हमने study किया different originality and cell level को cell level के अंदर हमने एक animal cell को study किया उसके अंदर different orginality को study किया उसके बाद हमने tissue level को देखा tissue level के अंदर हमने different tissues कि बाद कि और देखा कि डिफरेंट टिश्यू की क्या फंक्शनलिटी है नेक्स लेक्स सेक्चर में हम मजीद जो बाकी लेवल हैं उनको बीटियल में स्टाडी करेंगे